इस बार world cup 2023 का आयोजन भारत में किया जा रहा है, लेकिन इसी बीच ऐसी घटनाएं भी सामने आ रही हैं जो भारत की छवि को खासा नुकसान पहुंचा रही हैं। कहीं पर पाकिस्तानी फैंस को टीम का सपोर्ट करने से रोका जा रहा है तो कहीं कुछ लोग पाकिस्तानी क्रिकेटर्स को चिढ़ाने के लिए जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। साथ ही बांग्लादेशी फैंस को भी परेशान किया जा रहा है। कुछ लोग अपनी इन हरकतों की वजह से भारत की छवि को इंटरनेशनल लेवल पर खराब कर रहे हैं। जब भारतीय टीम किसी और देश में क्रिकेट खेलने के लिए जाएगी तो क्या वहां पर भारतीय लोगों को जाने से मना कर दिया जाएगा या उनसे कहा जाएगा कि तुम लोग अपनी टीम को सपोर्ट मत करो और अगर यहाँ पर बैठना है तो चुपचाप बैठो वरना यहाँ से चले जाओ? क्या इस तरह की हरकत करने वाले लोगों पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? पहले आप ये वीडियो देखिए।
सर अहमदाबाद में पाकिस्तान से आए हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे भाई? पाकिस्तान खेल रहा है, मैं पाकिस्तान जिंदाबाद नहीं बोलूंगा तो क्या बोलूंगा?
तो देखा आपने, बेंगलुरु में पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया मैच के दौरान पाकिस्तानी फैंस अपनी टीम को सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन इसी बीच पुलिस वाले आते हैं जो पाकिस्तानी फैंस को साफ हिदायत दे डालते हैं कि यहाँ पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे नहीं लगाए जाएंगे। जिसके बाद इसके जवाब में फैन कहते हैं कि पाकिस्तान से हैं तो पाकिस्तान के नारे लगाएंगे, किसी और के नारे नहीं लगाएंगे। स्टेडियम में ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के मैच के बीच कई लोग ऐसे भी हैं जो भारत माता की जय के नारे लगा रहे हैं, तो वो लोग पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे क्यों नहीं लगा सकते? इस पर पुलिसकर्मी ने यह भी कह डाला कि भारत माता की जय के नारे लगाए जा सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे नहीं लगाए जा सकते। जिसके बाद काफी लोगों ने इस पर अपनी प्रतिक्रियाएं देना शुरू कर दिया है। एक यूजर निगार परवीन इस घटना की वीडियो शेयर करते हुए लिखती हैं कि पाकिस्तानी फैंस पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे नहीं लगा सकते, ये कहना इन महाशय का है। कल को टीम इंडिया जब दूसरे देशों में खेलने के लिए जाएगी तो क्या भारतीय फैंस को हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे नहीं लगाने दिए जाएंगे? भारतीय फैंस की ये हरकतें यहीं पर नहीं रुकी, एक और मैच के दौरान भी कुछ इसी तरह का मामला सामने आया है, जहां पर कुछ लोगों ने मैच के दौरान एक बांग्लादेशी फैंस का स्टफ टाइगर लेकर उसे इधर उधर फेंक दिया, उसको फाड़ दिया। इस वीडियो को देखिए जिसमें कुछ लोगों ने एक स्टफ टाइगर को अपने हाथों में लिया हुआ है और उसके अंदर की रुई को निकाल रहे हैं, उसे फेंक रहे हैं। जिसके बाद बांग्लादेशी फैन ने उस स्टफ टाइगर को उठाकर अपने पास रख लिया। भारतीय फैंस की इस तरह की हरकतें काफी वायरल हो रही हैं, दूसरे देशों के प्रति उनकी बदसलूकी को जो दिखाती हैं। वर्ल्ड कप के दौरान इस तरह की हरकतें करने से सिर्फ इन लोगों की ही नहीं बल्कि पूरे देश की छवि खराब हो रही है। भारतीय फैंस की इस तरह की हरकतों के बाद कुछ भारतीय लोग ऐसे भी हैं जो इस रवैये से खासा नाराज हैं, अब वो अपनी इस पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं।
इस पर ट्वीट कर रहे हैं। एक जोय नाम के यूजर लिखते हैं कि भारतीय भीड़ ने बांग्लादेशी क्रिकेट फ़ैन शोएब अली के स्टफ टाइगर शुभंकर के साथ ऐसा किया, जो बांग्लादेश के हर मैच के दौरान अपने कपड़ों की वजह से टाइगर शोएब के नाम से भी मशहूर है। दोहराता हूँ कि भारत किसी भी मल्टीनेशनल टूर्नामेंट की मेजबानी के लिए उपयुक्त नहीं है। अब आप खुद ही सोचिए दोस्तों, ये कोई छोटा मोटा मैच नहीं है, बल्कि वर्ल्ड कप है। भारत में काफी सारी टीमें खेलने के लिए आई हुई हैं, ऐसे में इस तरह की हरकतों को करना कहाँ तक ठीक है। भारत हमेशा से ही अतिथि देवो भव के रास्ते पर चलता आया है, जिसका मतलब है सभी मेहमानों का सम्मान। लेकिन कुछ लोग मेहमानों का सम्मान तो दूर की बात, बल्कि उनको चिढ़ा रहे हैं, उनका अपमान कर रहे हैं। ये भारतीय देश के बाहर जाएँगे या फिर जो भारतीय लोग जो बाहर रहते हैं उनसे जब ये सवाल पूछा जाएगा कि क्या इस तरह से भारत में लोगों का सम्मान किया जाता है, तो सोचिए वो लोग क्या जवाब देंगे, क्या जवाब देंगे इन लोगों की हरकतों पर जो भारतीय कुछ लोग जो भारतीय फैंस हैं वो स्टेडियम के अंदर कर रहे हैं। ये कुछ लोग खुद की हरकतों की वजह से बाकी लोगों को भी परेशानी में डाल रहे हैं, जिसकी वजह से बाकी लोगों की जो छवि है वो भी खराब हो रही है। जो इंडिया से बाहर लोग रहते हैं उनकी भी छवि खराब हो रही है। जब ये लोग जो भारत में आए हुए लोग हैं वो जब बाहर जाएँगे और इस तरह की बात करेंगे कि भारत में जाकर किस तरह से उनका सम्मान किया गया या फिर उनकी चीजों को फेंका गया या फिर उनको चिढ़ाने का काम किया गया, तो सोचिए इसका असर कितना गलत पड़ेगा भारतीय लोगों पर भी और हमारी भारत की छवि पर भी। खैर, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा और बाकी देश दुनिया की खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।